हेलो दोस्तों, welcome to subgayan. दोस्तों आज हम 2003 में आई हुई डार्कनेस फॉल मूवी को एक्सप्लेन करेंगे। इस मूवी को Jonathan Liebesman ने डायरेक्ट किया है। मूवी की स्टोरी बहुत ही स्केरी होने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए और मेरे चैनल subgayan को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों मूवी की शुरुआत आज से डेढ़ सौ साल पहले डार्कनेस फॉल नाम के एक छोटे से शहर से होती है, जहां पर मेटिल्डा डिक्सन नाम की एक विधवा औरत रहती थी। वो बच्चों के अंदर बहुत ही पॉपुलर थी, क्योंकि जो भी बच्चा अपना फर्स्ट बेबी टूथ खोता था वो उसे मेटिल्डा के पास लाता था और मेटिल्डा इसके बदले में गोल्ड कॉइन दिया करती थी। लेकिन एक दिन उसके घर में आग लग जाती है और घर के साथ उसका पूरा चेहरा भी जल जाता है। उसका चेहरा इतना लाइट सेंसिटिव हो गया कि उसने दिन में निकलना ही छोड़ दिया, सिर्फ रात में ही वो निकलती थी, वो भी मास्क पहन के। ये सब देख के लोग उसे डायन समझना शुरू कर देते हैं। इसी के बीच एक दिन दो बच्चे गायब हो जाते हैं। लोग मिटिल्डा को इसका जिम्मेदार ठहराते हैं और उसका मास्क हटा के उसे जिंदा जला देते हैं। लेकिन दूसरे दिन बच्चे लौट आते हैं और टाउन के लोग अपना क्राइम छुपाने के लिए मिटिल्डा के लाश को छुपा देते हैं। मरते वक्त मिटिल्डा इतने दर्द में थी कि वो सबको श्राप देती है कि जो भी बच्चा अपना फर्स्ट बेबी टूथ खोएगा उसे लेने मिटिल्डा आएगी और अगर उस बच्चे ने उसे देख लिया तो वो उस बच्चे को मार डालेगी। इसके बाद कई साल गुजर जाते हैं और ये कहानी एक मिथ बन के रह जाती है जो सबको पता तो था लेकिन कोई भी इसके ऊपर ट्रस्ट नहीं करता था। इसी के बीच डार्कनेस फॉल में केल नाम के एक छोटे लड़के का फर्स्ट बेबी टूथ गिरता है। वो बहुत ही डर में था क्योंकि उसे लगता था मिटिल्डा की आत्मा उसे मार डालेगी, लेकिन उसकी माँ और गर्लफ्रेंड कैटलिन उसे समझाती है। कैटलिन उसे कहती है जब मिटिल्डा आएगी तो तुम अपना आंख बंद कर लेना। दोस्तों बस ऐसी ही गर्लफ्रेंड लाइफ में होनी चाहिए। इसके बाद काइल जब रात में सोता है तो उसके कमरे के चारों तरफ अंधेरा छा जाता है। काइल डर के मारे एक टॉर्च को लेके चादर के नीचे छुप जाता है। कुछ देर बाद काइल जब अपने चादर को हटाता है तो अपने मुंह के सामने एक मास्क पहने हुए औरत को देखता है जो कि मिटिल्डा थी। वो उसके ऊपर हमला कर देती है। काइल वहां पर से भाग जाता है लेकिन भागते टाइम उसका टॉर्च टूट जाता है। वो अपनी माँ के पास जाता है लेकिन उसकी माँ उसके बातों के ऊपर ट्रस्ट नहीं करती है और खुद देखने के लिए जाती है और मिटिल्डा काइल के माँ को मार डालती है। लेकिन उसका असली शिकार अभी भी जिंदा था। काइल बाथरूम में जाके छुप जाता है। मिटिल्डा काइल को मार नहीं पाती है क्योंकि बाथरूम की लाइट जली हुई थी। मिटिल्डा लाइट से डरती थी। इसके बाद सुबह हो जाती है और मिटिल्डा वहां पर से चली जाती है। सुबह जब पुलिस आती है कोई भी काइल के बातों के ऊपर ट्रस्ट नहीं करता है। सबको लगता है कि काइल ने ही अपनी माँ को मारा है। इवेनली कैथलीन भी चुप रहती है। इसके बाद भी काइल को मिटिल्डा की आत्मा कई रातों तक हॉन्ट करती है। तब जाके काइल को शहर से दूर ट्रीटमेंट के लिए भेज दिया जाता है और शहर के साथ काइल का रिश्ता टूट जाता है। इसके बाद बारह साल बीत जाता है और हम कैथलीन को उसके भाई माइकल के साथ देख पाते हैं, जिसे केल की तरह अंधेरे से डर लगता था। रात रात भर वो जगा हुआ रहता था।
डॉक्टर के हिसाब से वो फिजिकली फिट था और उनके हिसाब से उसका ये प्रॉब्लम मेंटली था। माइकल के सारे शरीर पे खरोच के निशान थे और एक दिन कैथलीन को माइकल के ड्राइंग पे एक मास्क पहने हुए औरत दिखती है। तब कैथलीन को काइल की याद आती है क्योंकि उसका भी कंडीशन माइकल की ही तरह था। तब वो काइल को कॉल लगाती है और सब कुछ बताती है और उसे डार्कनेस फॉल आने के लिए कहती है। फाइनली इतने सालों बाद काइल डार्कनेस फॉल में लौटता है और माइकल से मिलके उसे एक टॉर्च देता है और कहता है वो साया लाइट से डरता है। इसके बाद माइकल कैथलीन के पास जाता है और उससे पूछता है क्या हाल ही में माइकल के बेबी टूथ गिरे हैं क्या, और कैथलीन हाँ बोलती है। इसके बाद काइल कैथलीन को सब कुछ सच बताता है कि कैसे वो डिप्रेशन की दवाई लेता है जबकि उसे कुछ भी नहीं हुआ है और वो साया अभी भी उसको हॉन्ट करती है, इसीलिए वो बहुत सारे टॉर्च अपने साथ कैरी करता है। लेकिन कैथलीन इन सब बातों के ऊपर ट्रस्ट नहीं करती है। इसी के बीच काइल को पता चलता है कैथलीन उनके कॉमन फ्रेंड जेरी को डेट कर रही है। ये जानने के बाद काइल वहाँ पर से जाना चाहता था, लेकिन जेरी उसे रोक लेता है और एक पब में ले जाता है। पब में जाने के बाद कुछ गुंडे काइल से बेवजह झगड़ने लगते हैं। काइल उनसे पीछा छुड़ाने के लिए टॉर्च लेके बाहर चला जाता है, लेकिन तभी अचानक उनमें से एक गुंडा काइल के ऊपर हमला कर देता है और उसे जंगल ले जाता है। जंगल के अंदर बहुत अंधेरा था और काइल को मिटिल्डा की आहट भी महसूस होने लगी थी, तो काइल उस गुंडे को घायल करके वहां पर से निकल जाता है। उस गुंडे ने मिटिल्डा को देख लिया था तो मिटिल्डा भी उसे मार डालती है। इसके बाद काइल माइकल से मिलने हॉस्पिटल जाता है और कैथलीन को बहुत समझाता है। वो कैथलीन से कहता है कि ट्रीटमेंट के नाम पर माइकल के ऊपर एक्सपेरिमेंट करके कोई फायदा नहीं है। इसी के बीच हम पुलिस को देखते हैं जो जंगल में आई थी उस गुंडे को खोजने के लिए, उस गुंडे के दोस्त के साथ। उनको जंगल में उस गुंडे की खून से भरी लाश मिलती है और सबका शक काइल के ऊपर जाता है क्योंकि उन दोनों के बीच पब में लड़ाई हुई थी। पुलिस तुरंत काइल को गिरफ्तार कर लेती है और एविडेंस के तौर पे काइल के मेडिकल रिपोर्ट सबमिट करती है, जो कि काइल को दोषी साबित करने में काफी था। वही दूसरी तरफ माइकल की परेशानी और भी बढ़ने लगी थी। एक दिन कैथलीन को माइकल बाथरूम में पड़ा हुआ मिलता है और इस बार उसका चोट और भी ज्यादा था, लेकिन डॉक्टर भी हार नहीं मानने वाले थे। वो कैथलीन को एक आइडिया देते हैं माइकल को एमआरआई मशीन के अंदर ले जाने के लिए, जहां पर बहुत अंधेरा होगा और उनके हिसाब से माइकल के अंधेरे का डर ठीक हो जाएगा। वही दूसरी तरफ काइल को बेल मिल चुकी थी और उसका बेल जेरी ने दिया था। काइल जेरी को हॉस्पिटल छोड़ने के लिए बोलता है और उससे पहले वो बहुत सारे फ्लैश लाइट और एक गन खरीदता है, लेकिन जाते टाइम जेरी काइल को डार्कनेस फॉल ले जाता है क्योंकि उसके दिमाग में कुछ चल रहा था। उसे लग रहा था कि काइल उसकी गर्लफ्रेंड कैथलीन को उससे छीन लेगा। काइल जेरी को बहुत समझाता है लेकिन जेरी नहीं मानता है। तभी अचानक मिटिल्डा उनके ऊपर हमला कर देता है। काइल जेरी को बहुत समझाता है मिटिल्डा की तरफ नहीं देखने के लिए, लेकिन जेरी मिटिल्डा की तरफ देख लेता है और मिटिल्डा उसे मार डालती है। काइल किसी भी तरह से खुद को बचा के हॉस्पिटल पहुंचता है।
और माइकल के एक्सपेरिमेंट को रोक देता है। तभी पुलिस वहाँ पर आती है और काइल को फिर से गिरफ्तार कर लेती है जेरी के मर्डर के लिए। काइल जेल के अंदर सबको बहुत समझाने की कोशिश करता है, लेकिन कोई भी उसके बातों के ऊपर ट्रस्ट नहीं करता है। इसी के बीच एक तूफान के कारण शहर की इलेक्ट्रिसिटी चली जाती है। इमरजेंसी लाइट चालू तो थी, लेकिन वो मिटिल्डा को रोकने के लिए काफी नहीं थी। तभी अचानक मिटिल्डा पुलिस स्टेशन के ऊपर हमला कर देती है और एक एक करके सबको मार डालती है। उनमें से एक पुलिस वाला काइल को चाबी दे के उसे बाहर निकालता है। इसके बदले में काइल टॉर्च मार के उसे बचाता है। अब सबको काइल के बातों के ऊपर भरोसा हो गया था। इसके बाद काइल माइकल को बचाने के लिए हॉस्पिटल की तरफ जाता है, क्योंकि उसको पता था मिटिल्डा का अगला टारगेट माइकल है। वही दूसरी तरफ मिटिल्डा हॉस्पिटल में हमला कर देती है और कैथलीन भी गलती से मिटिल्डा का फेस देख लेती है। मिटिल्डा उन दोनों को मारने ही वाली थी कि काइल आके उन दोनों को बचा लेता है। वो तीनों एक लिफ्ट में जाके छुप जाते हैं क्योंकि लिफ्ट की लाइट जली हुई थी, लेकिन मिटिल्डा वहाँ पर भी हमला कर देती है और वो तीनों किसी भी तरह से अपनी जान बचा के वहाँ पर से भागते हैं, लेकिन भागते टाइम उनके फ्लैश लाइट का बैग वहीं पर ही छूट जाता है। जो भी डॉक्टर और नर्स उनकी मदद कर रही थी मिटिल्डा उन्हें मार डालती है। जो भी बच जाते हैं वो उन तीनों के साथ बेसमेंट की तरफ जाते हैं, लेकिन बेसमेंट तक पहुंचते पहुंचते वो डॉक्टर और नर्स सब मारे जाते हैं। मिटिल्डा उन तीनों को मारने ही वाली थी कि तभी अचानक वो पुलिस वाला गाड़ी लेके चला आता है, जो कि काइल का ही प्लान का एक हिस्सा था। गाड़ी की फ्लैश लाइट मिटिल्डा के ऊपर पड़ती है और मिटिल्डा वहां पर से भाग जाती है। इसके बाद वो सारे गाड़ी में बैठ के शहर के लाइट हाउस की तरफ जाते हैं, क्योंकि अगर वो लाइट हाउस के इमरजेंसी सिस्टम को चालू कर सके तो उनकी जान बच सकती थी। जाते समय रास्ते में मिटिल्डा फिर से उनके ऊपर हमला करती है और एक डॉक्टर को उठा के वहां पर से ले जाती है। किसी भी तरह से वो लोग अपनी जान बचा के लाइट हाउस पे पहुंचते हैं, लेकिन लाइट हाउस पे पहुंचने के बाद किसी टेक्निकली फॉल्ट के कारण वो लोग सिस्टम को चालू नहीं कर पाते हैं। तब काइल और वो पुलिस वाला कैथलीन और माइकल के पास एक लैंप को छोड़ के देखने के लिए जाते हैं और उनको फॉल्ट मिल भी जाता है। तभी अचानक मिटिल्डा उनके ऊपर हमला कर देती है और वो पुलिस वाला गलती से मिटिल्डा को देख लेता है और मिटिल्डा उसे मार डालती है। वही दूसरी तरफ कैथलीन का भी लैंप अचानक बंद हो जाता है और मिटिल्डा उनके ऊपर हमला कर देती है। तभी काइल अपने लैंप को मिटिल्डा के ऊपर फेंक देता है। मिटिल्डा का सारा बॉडी जलने लगता है और वो वहां पर से भाग जाती है। काइल फिर से जनरेटर का स्विच ऑन करने की कोशिश करता है, लेकिन आग के कारण जा नहीं पाता। तभी अचानक माइकल स्विच को ऑन कर देता है और तेज रोशनी के कारण मिटिल्डा की आत्मा वहां पर से गायब हो जाती है और उनकी जान बच जाती है। काइल देखने के लिए बाहर जाता है, लेकिन तभी अचानक मिटिल्डा फिर से फ्रस्ट्रेटेड वाइफ की तरह उसके ऊपर हमला कर देती है। बदले के आग में वो और भी खुखार हो गई थी। वो काइल को उठा ले जाने की कोशिश करती है। तभी काइल उसके मुंह के मास्क को हटा देता है और उसके जले हुए फेस को हम देख पाते हैं। तभी अचानक लाइट हाउस के लाइट की रोशनी मिटिल्डा के फेस के ऊपर पड़ती है और उसका फेस जलने लगता है। तभी काइल लाइट को अपने हाथ से तोड़ के अपने कपड़ों में आग लगा के मिटिल्डा को जला देता है और मिटिल्डा दर्द के कारण काइल को छोड़ देती है और काइल की जान बच जाती है। इसके बाद हम मिटिल्डा को जल के खाक होते हुए देख पाते हैं और फाइनली उसे मुक्ति मिल जाती है और मूवी यहाँ पर ही खत्म हो जाती है।